हेलो बच्चों, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल और आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे क्लास 9 के चप्टर नमर 4 की एक्सरसाइज 4.5 का लेवल 1 फ्रॉम आडी शर्मा इस एक्सरसाइज में हम कौन से फॉमले को यूज करने वाले हैं तो सबसे पहले हम उसको सीखते हैं देन उसके बाद वन बाइवान हम कोशिन को सॉल्व करेंगे aq प्लस bq प्लस cq माईनस 3abc बराबर है तो इस एक्सरसाइज में आपने इसी फॉमले को यूज करने हैं अब इसको कैसे यूज करने है तो स्टार्ट करते हैं और आपको एक्स्प्रेशन दे रखिए है 3x प्लस 2y प्लस 2z 9x² प्लस 4y² प्लस 4z² माईनस 6xy माईनस 4yz माईनस 6zx इन दो टर्म को आपको एक्चुल में मल्लिप्लाइ नहीं करना जो भी मैंने अभी आपको फॉमला बताया तो उसको यहाँ पर कैसे यूज करेंगे तो सबसे पहले मैं इसको रिलेट करता हूँ उस फॉमले से तो आपको मैंने भी बताया कि a प्लस b प्लस c ब्रैकेट a² प्लस b² प्लस c² माईनस a b माईनस bc माईनस c किसके ब्राबर होगा aq प्लस bq प्लस cq माईनस 3abc के अब सबसे पहले हम क्या करेंगे इस expression को इस format में convert करेंगे तो आपका term बनेगा 3x प्लस 2y प्लस 2z ब्रैकेट 9x² को अब लिख सकते है 3x का whole square प्लस 2y का whole square प्लस 2z का whole square माईनस 3x multiply by 2y तब ही हमारा क्या बना होगा 6xy minus 2y into 2z minus 2z into 3x और अगर मैं इनको इससे relate करो तो यहाँ पर हमारी a की value है 3x b की value है 2y and c की value है आपके 2z तो हमारा answer बन गया 3x का whole cube प्लस 2y का whole cube प्लस 2z का whole cube minus 3 into 3x into 2y into 2z आपका बनेगा 4x minus 3y plus 2z ब्रैकेट इसको हम लिख सकते है 4x का whole square plus 3y का whole square plus 2z का whole square plus 4x into 3y plus 3y into 2z minus 2z into 4x और अगर मैं इसको relate करूँ इस formula से तो आपका बनेगा a plus b plus c bracket a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a that is equal to a cube plus b cube plus c cube minus of 3abc और अगर मैं इसको इससे relate करूँ तो यहाँ पर आपका a की value कितनी है 4x b की value यहाँ पर plus b और यहाँ पर minus 3y that means b की value आपके निकली minus 3y and c की value निकली आपकी 2z तो अगर मैं इससे को इससे convert करूँ तो आपका transform होके क्या बनेगा यह formula बनेगा तो that means आपका final answer आगया 4x का whole cube plus minus 3y का whole cube plus 2z का whole cube minus 3 into 4x into minus 3y into 2z तो आपका final answer बन गया 64x cube minus 27y cube plus 8z cube minus minus plus 3,4,0,12 12,3,0,36 36,2,0,72 x,y,z तो यह होगे आपका final answer next part देखिए आपको एक expression दे रखिए है तो सबसे बहले हम क्या करेंगे इसकी second term को transform करेंगे 2a minus 3b minus 2c 4a का square को हम लिख सकते है 2a का whole square plus 3b का whole square plus 2c का whole square plus 2a into 3b minus 3b into 2c plus 2c into 2a और अगर मैं इसको relate करूँ formula से तो यहाँ पर आपका in term of a,b,c दे रखे तो हम formula को लिखेंगे in term of x,y,z तो आपका यहाँ पर बनेगा x plus y plus z bracket x square plus y square plus z square minus x,y minus y,z minus z x और यह आपका किसके ब्राबर होगा x cube plus y cube plus z cube minus 3xyz के और अगर मैं इन डोनों को relate करूँ तो आपकी x की value बन रही है 2a y आपका positive यहाँ पर आपका negative that means y की value निकली आपकी minus 3b and z की value निकली आपकी minus 2c तो अगर मैं इसको simplify करूँ तो आपका transform होगे यह बन रहा है that means अगर मैं इसको भी लिखूँगा तो आपका final answer आएगा 2a का whole cube plus minus 3b का whole cube plus minus 2c का whole cube minus 3 into 2a into minus 3b into minus 2c तो आपका final answer बन गया 8a cube minus 27b cube minus 8c cube minus minus plus plus minus minus 3 2 0 6 6 3 0 18 18 2 0 36 तो आपका answer आगे 36abc तो यह हो गया आपका final answer next part देखे आपको expression देरेक है तो सबसे पहला हम इसको simplify करते हो तो 3x minus 4y plus 5z as it is 3x को लिख सकते है 3x का whole square plus 4y का whole square plus 5z का whole square plus 3x into 4y plus 4y into 5z minus 5z into 3x और अगर मैं इसको formula से relate करो तो a plus b plus c bracket a square plus b square plus c square minus ab minus bc minus c तो यह आपका किसके बराबर होगा a cube plus b cube plus c cube minus 3abc के और अगर मैं इन दोनों को relate करो तो आपकी a की value आ रही है 3x and b की value आ रही है minus 4y and c की value आ रही है आपकी 5z तो अगर मैं इन दोनों को multiply करता है तो आपका formula बनता है this तो that means अगर मैं इन दोनों को भी अगर multiply करूंगा तो 3x का whole cube plus minus 4y का whole cube plus 5z का whole cube minus 3 into 3x into minus 4y into 5z तो आपका final answer बन गया 27x cube minus 64y cube plus 125z cube minus minus plus 4 5z 20 23 is 60, 63 is 180 तो यह आपका बन गया 180xyz तो यह हो गया आपका final answer next question देखिए question number 2 evaluate और first part आपको दे रखा है 25 का cube minus 75 का cube plus 50 का whole cube तो अगर मैं इसको within bracket रुखो तो आप ऐसे लिख सकते हो 25 का cube plus minus 75 का whole cube plus 50 का whole cube तो आपको बताए कि यहाँ पर sign आपका positive होना चाहिए और अगर हम within bracket वाली value को अगर हम let करे a, b, c तो that means a की value आपकी बनकी 25, b को हमने माल लिया minus 75 और c को हमने देखा 50 तो अगर हम तीनों का sum करके देखे तो हमारा क्या आ रहे है a plus b plus c that is equal to 25 minus 75 plus 50 that is equal to 0 तो मतलब अगर हम इस formula को देखो a cube plus b cube plus c cube minus 3 a, b, c और आपको बताएगी किसके बराबर होगा a plus b plus c bracket a square plus b square plus c square minus a, b minus b, c, minus c है और अभी आपने निकाला इन तीनों का sum कितना अरज 0 तो यह चीज आपकी 0 थी तो that means यह अपका 0 हो गया तो minus 3 a, b, c वाजा कि क्या बने गया plus 3 a, b, c तो मतलब अगर हम इसमें दुबारा अगे यह value को देखे तो आपका answer आ गया 25 का whole cube plus minus 75 का whole cube plus 50 का whole cube और अगर मैं तीनों का cube का sum की value निकालू तो वो directly किसके बराबर आ रहे है 3 times 25 into minus 75 into 50 और अगर हम तीनों को multiply करें तो आपका final answer आएगा minus 28, 1, 2, 5, 0 तो यह होगे आपका without actual calculating the cube with the help of this formula हमने क्या कर दिया उसकी final answer निकाल दिया next पाथ देखिए 48 का cube minus 30 का cube minus 18 का cube तो सबसे पहले हम क्या करेंगे sign को positive बनाएंगे तो यह आपका बन गया 48 का whole cube प्लस इस minus sign को अंदर लेगे जाएंगे आपको बता है कि अगर minus का cube करेंगे तो minus यह आएगा plus minus 18 का whole cube और अगर मैं within bracket वाली value को अगर abc let करता हो तो यह आपका बन गया 48, b आपका बन गया minus 30 and c आपका बन गया minus 18 तो सबसे बहले हम a plus b plus c की value find out करेंगे तो यह आपका है 48 minus 30 minus 18 that is equal to 48 minus 48 that is equal to 0 तो that means a cube plus b cube plus c cube minus 3 a b c का अगर हम formula लिखे तो वो किसके बराबर होगा a plus b plus c bracket a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus c a k और अभी आपने निकाला कि इन 3 होगा sum क्या रज 0 तो that means a cube plus b cube plus c cube की value कितनी आ गई 3 times a b c के अगर मैं a b c की जगा again इस value को put up करेंगे तो आपका expression बनेगा 48 का whole cube plus minus 30 का whole cube plus minus 18 का whole cube यह किसके बराबर होगा 3 times 48 into minus 30 into minus of 18 और अगर हम सबको multiply करेंगे तो आप कहांचर आएगा plus 77760 तो यह होगा आपका final answer next part देखिए आपको डेरागा 1 by 2 का whole cube plus 1 by 3 का cube minus 5 by 6 का cube तो सबसे पहले हम term को positive बनाते हैं तो यहाँ पर आपका बन गया 1 by 2 का whole cube plus 1 by 3 का whole cube plus इस minus sign को within bracket लेके जाएंगे तो आपका बन गया minus 5 by 6 का whole cube तो सबसे पहले जो within bracket में value data के उसको हम ABC light करेंगे तो A आपका बन गया 1 by 2 B आपका बन गया 1 by 3 and C आपका बन गया minus 5 by 6 तो सबसे पहले हम A plus B plus C की value को find out करेंगे तो that is equal to half plus 1 by 3 minus 5 by 6 इन दोनों का अगर LC हम लोंगा तो आपका बनेगा 3 plus 2 by 6 minus 5 by 6 तो 5 by 6 minus 5 by 6 तो यह आपका कितना आ गया 0 तो यहाँ पर हम अगर formula लिखे A Q plus B Q plus C cube minus 3 ABC तो यह किसके ब्रापर होगा A plus B plus C bracket A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C है और यह term आपकी क्या है 0 आई तो मतलब यह सारी whole term क्या हो जाएकि 0 तो यहाँ पर आपका finance हम बना A Q plus B Q plus C Q minus 3 ABC वहाँ जाकर क्या बन गया plus 3 ABC क्योंकि यह term आपकी 0 बन चुकी है तो मतलब अगर मैं again ABC की यह value put up करूँ तो आपका final answer बनेगा half का cube plus 1 by 3 का whole cube plus minus 5 by 6 का whole cube that is equal to 3 times 1 by 2 into 1 by 3 into minus 5 by 6 3 से 3 cancel out तो आपका answer आगया minus 5 by 12 तो यह हो गया आपका final answer नेक्स पार देखिए 0.2 का cube minus 0.3 का whole cube plus 0.1 का cube तो सबसे पहले हम क्या करेंगे expression को positive बनाएंगे तो 0.2 का whole cube plus minus sign को अंदर distribute करेंगे तो आपका बनेगा minus 0.3 का whole cube plus 0.1 का whole cube अब within bracket जो value दे रहे के उसको हम ABC let करेंगे तो A आपका बन गया 0.2 B आपका बन गया minus 0.3 and C आपका बन गया 0.1 तो सबसे पहले हम तीनों का sum करके देखेंगे कि कितना आ रहे तो 0.2 minus 0.3 plus 0.1 तो 0.3 minus 0.3 that is equal to 0 तो मतलब A Q plus B Q plus C Q minus 3 ABC अगर हम formula लिखे तो वो किसके ब्राबर होगा A plus B plus C bracket A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A के और यह term अब तो यह term आप अभी निकाल चुके हो that is equal to 0 तो 0 into something 0 तो आपका final term बना A Q plus B Q plus C Q minus 3 ABC वहाँ जाके क्या बन गया plus 3 ABC और अगेन अगर हम ABC की value put up करें तो आप cancel बनेगा 0.2 का whole cube plus minus 0.3 का whole cube plus 0.1 का whole cube that is equal to 3 into 0.2 into 0.3 minus 0.3 multiply by 0.1 तो आपका final answer बनेगा minus 0.018 तो यह होगे आपका final answer